आज मैं आप लोगों के साथ तीन ऐसी रेसिपी शेयर करूंगी कि बहुत जल्दी पाँच मिनट के अंदर बन के तैयार हो और खाने में टेस्टी लगे, साथ में हेल्दी भी हो। Navratri चल रहे हैं तो इस रेसिपी को तो बनाना बनता है, तो चलिए इसे बना लेते हैं। नमस्ते दोस्तों, banao machao में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है। अगर आपको यह रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं। पहली रेसिपी तो हम बनाएंगे साबूदाने की खिचड़ी। तो बिल्कुल खिली खिली साबूदाने की खिचड़ी बना के तैयार करेंगे। तो चलिए इसे बना लेते हैं। तो उसके लिए हमने एक कप साबूदाना लिया है मोटे दाने का। आप चाहें तो जो छोटे दाने आते हैं उसको भी आप ले सकते हैं। तो इस तरह से हम पहले इसे पानी से अच्छे से धो देंगे दो तीन बार, ताकि इसमें जो डस्ट होंगे, वाइट वाइट इसका जो डस्ट होता है सारा निकल जाएगा। और जब इस तरह से धोएंगे तो पानी बिल्कुल वाइट हो जाएगा। बस इसे रगड़ के धोना है और दूसरे तीन बार धो लेंगे ताकि इसका जो गंदा पानी है सारा निकल जाए। और इस तरह से हमने धो लिया है बिल्कुल अच्छे से साबूदाने को। अब इसमें क्या करेंगे तो जिस कप से हमने लिया था साबूदाने को नाप के, उसी कप से नाप के आधा कप इसमें पानी डाल देंगे। यानी इतना पानी डालना है कि साबूदाना हमारा डूब जाए, इससे ज़्यादा पानी इसमें नहीं डालना है। और देखिएगा जब डूब जाएगा साबूदाना तो बिल्कुल खिला खिला मोती के दाने की तरह साबूदाना हमारा तैयार होगा। साबूदाना को हम एक घंटे के लिए छोड़ देंगे ताकि साबूदाना हमारा बिल्कुल अच्छे से फूल जाए। और एक घंटे के बाद देखिए जितना हमने पानी डाला था पानी को बिल्कुल सोख कर लिया है और एक एक दाना बिल्कुल खिला खिला सा हो गया है। अब इसकी खिचड़ी बनाएंगे तो खिचड़ी आपकी चिपकेगी नहीं, बिल्कुल दानेदार और खिली खिली बन के तैयार होगी। खिचड़ी बनाने के लिए हम इसमें डाल देते हैं एक चम्मच पैन में तेल और थोड़ा सा मूंगफली डालेंगे और डाल के इसे हम भून लेंगे। अब जैसे कि व्रत में मूंगफली खाते हैं, साबूदाना खाते हैं, तो जो व्रत में खाया जाता है उन्हीं सब चीज़ों को हम यूज़ करने वाले हैं और इसे बनाने वाले हैं। तो इसलिए जब आप Navratri के व्रत करते हैं तो इसमें आप इसे खा सकते हैं। जैसे आप सेंधा नमक खाते हैं तो आप इसे बना के खा सकते हैं। बहुत ही अच्छा, बहुत ही हेल्दी है। अभी हमने मूंगफली को भून लिया है और उसी पैन में हमने थोड़ा सा घी और डाल दिया, एक चम्मच जीरा डाला है, हमने अदरक और हरी मिर्च लिया है बारीक कटा हुआ, और थोड़े से हमने कड़ी पत्ता लिया है, लेकिन कड़ी पत्ता हमारा सूखा हुआ है उसे ही हमने लिया है। अब इन सारी चीज़ों को हम भून लेते हैं। इतना भूनना है कि इनका कच्चापन निकल जाए और इनका कलर भी चेंज ना हो। बस इसे चलाते हुए भुनेंगे। तो देखिए ये तो बिल्कुल अच्छे से भुन गए हैं। अब इसमें हम डालेंगे उबले हुए आलू। तो उबले हुए आलू को हमने छील के और उसके टुकड़े कर लिए हैं, उसे ही हम इसमें डालेंगे। आप चाहे तो इसमें कच्चा आलू भी डाल के तैयार कर सकते हैं, लेकिन कच्चे आलू को डालने में और उसको पकाने में टाइम बहुत ज़्यादा लग जाता है। इसलिए जब भी इसको बनाएं तो आप उबले हुए आलू डालेंगे तो पाँच मिनट में खिचड़ी आपके बन के तैयार हो जाएगी। बस इसे आलू को हम इन मसालों में अच्छे से भून लेंगे। तो बस थोड़ी देर इसे भूनेंगे, देखिएगा एक दो मिनट बिल्कुल अच्छे से हमारा जो आलू भुन जाएगा। आलू हमारा बिल्कुल अच्छे से भुन चुका है। अब जो हमने साबूदाने बन भिंगा के रखे थे अब बिल्कुल अच्छे से फूल गया, इसे हम डाल देते हैं और डाल के इसे हम चला देते हैं। इस तरह से जब आप साबूदाने की खिचड़ी बनाते हैं तो बहुत अच्छा बनता है और खिला खिला भी बनता है। बस इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं।
इनका कलर भी चेंज नहीं करना है हमें तो इसमें हम ज़्यादा मसाले नहीं डालेंगे, जो मसाले हम खाते हैं व्रत उसी को डालेंगे। तो हमने स्वाद के अनुसार इसमें डाल दिया सेंधा नमक, जो व्रत का नमक आता है, और इसको हमने मिला लिया है। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर। तो अगर काली मिर्च आप खाते हैं तो डाल सकते हैं, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं, ऐसे भी बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होगा। हरी मिर्च हमने डाला है तीखे के लिए, तो आप तीखे के लिए हरी मिर्च का यूज़ कर सकते हैं क्योंकि हरी मिर्च खाया जाता है। हमने थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर डाल दिया और मिला लेते हैं और इसे हम इसी तरह भूनते हुए एक से दो मिनट पका लेंगे। बहुत ही जल्दी पक के तैयार हो जाता है। और देखिए खिचड़ी बन के रेडी हो गई है। अब इसे हम किसी बर्तन में निकाल लेंगे और दोबारा से इसी पैन में हम एक चम्मच घी डाल देते हैं और इसमें हम डालेंगे मखाना। तो ये जो मखाना आता है इसे भी व्रत में खाया जाता है, तो आप इसे भून के खाइए, बहुत ही टेस्टी लगता है भून के खाने से। इसे क्रिस्पी होने तक हम इसे मीडियम आंच पे भुनेंगे, गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे। अब बिल्कुल जब तक ये क्रिस्प ना हो जाए तब तक हम इसे अच्छे से भून लेंगे। अब कुछ ही देर में देखिएगा मखाना का थोड़ा सा कलर भी हल्का चेंज हो जाएगा और ये बिल्कुल क्रिस्प हो जाएगा। जब आप हाथों से फोड़ोगे ना तो इस तरह से ये फूट जाएगा। यानी देखिए इस तरह से मैंने फोड़ा तो इस तरह से ये फूट जाना चाहिए। इसी तरह का हमें चाहिए मखाना। मखाने को भून के हमने निकाल लिया है। अब इसमें एक चम्मच और घी डाल देंगे और थोड़े से हम बादाम और काजू को हमने बीच से कट कर लिया, उसे हम इसमें डाल देंगे। इससे हमारा जो नमकीन है हेल्दी हो जाएगा। तो इन सब चीज़ों को जब आप व्रत में खाते हैं तो काफ़ी आपको बेटर फील होता है, नहीं? जब जैसे आप थका हुआ महसूस करते हैं, कमजोरी सा लगे, तो इन सब चीज़ों को जब खाते हैं तो काफ़ी अच्छा लगता है। और इसे भी हम थोड़ी देर के लिए भून लेते हैं, यानी इसका कलर नहीं चेंज करना है, बिल्कुल स्लो आंच पे इसे हम भूनना है। तो जैसे थोड़े से भुन जाएंगे उसके बाद हम इसमें थोड़ी सी हरी मिर्च बारीक कटी हुई डाल देंगे ताकि थोड़ा सा तीखा भी लगे और थोड़ा सा नमकीन भी लगे खाने में। तो ये हमने हरी मिर्च को भी डाल के इसी के साथ भून लेना है। अब इसमें हम थोड़े से किशमिश डाल देते हैं। किशमिश भी हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है, तो इसे भी डाल के अच्छे से भून लेंगे। जब तक हमारा किशमिश फूल ना जाए तब तक हम इसे भून लेना है। ड्राई फ्रूट हमारा बिल्कुल अच्छे से क्रिस्प हो गए हैं, भुन गए हैं। और जो हमने मूंगफली भून के रखी थी तो उसमें से हमने आधी डाला था साबूदाने खिचड़ी में, आधी को रख लिया था, तो इसमें हम डाल देंगे। पसंद लायक आप ड्राई फ्रूट इसमें डाल के और इसको बना के आप तैयार कर सकते हैं। फिलहाल मेरे पास काजू बादाम किशमिश थे तो मैंने इसी को ही डाल दिया है और इसी से हम इसे बना के तैयार करेंगे। तो बिल्कुल अच्छे से देखिए किशमिश भी बड़े बड़े होने लगे हैं। बस जब तक ये बड़े ना हो जाए तब तक इसे हम भून लेंगे। और इसी के साथ हम इसमें स्वाद के अनुसार डाल देते हैं सेंधा नमक, जिसे हम व्रत का नमक बोलते हैं, और डाल के इसे मिला लेते हैं। इसे नमक डालने से क्या होगा, अब इसमें घी है तो थोड़ा ये चिपक जाएंगे और जिसे खाने में अच्छा लगेगा। तो इस तरह से हम इसे भून लेंगे। और देखिए किशमिश जो है बड़ी बड़ी होने लगी है, फूलने लगी है। सारे ड्राई फ्रूट को हमने भून लिया। अब इसमें मखाने को डाल देते हैं, गैस को ऑफ कर देते हैं और सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेते हैं। ये हमारा बहुत ही टेस्टी सा व्रत का नमकीन बन के तैयार हो गया है। तो जब भी आपको कुछ खाने का दिल करे, जैसे चाय के साथ खाना चाहते हैं या ऐसे भी बैठे बैठे खाने का मन करे, तो इसे दो से तीन मिनट में आप बना के तैयार कर सकते हैं और इंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही जल्दी बन जाता है। तो हमने साबूदाने की खीर भी बना ली और नमकीन को भी बना के हमने तैयार कर लिया। अब चलिए हम बना लेते हैं और इसके साथ हम पीने के लिए बना लेंगे। उसके लिए हमने आधा एप्पल यानी सेब ले लिया है और एक हमने केला लिया है। केला हमने छोटे साइज़ वाले लिए हैं और सेब को हमने आधा लिया है। तो बस इसे हम छोटे छोटे पीस में कट कर लेंगे। छोटे छोटे पीस करने से पीसने में आसानी हो जाती है। तो इस तरह से हमने छोटे छोटे पीस कर लिए हैं। अब इसे हम डाल देते हैं मिक्सी के जार में। तो ये हमने मिक्सी का जार लिया है और जो हमने सेब और केला काट के रखा है उसे हम इसमें डाल देते हैं। इसी के साथ हम इसमें एक कप डाल देते हैं दूध। तो आप जितना दूध पसंद करते हैं इसमें डाल सकते हैं। स्वाद के अनुसार आप इसमें चीनी डाल दीजिए, जितना आप मीठा पसंद करते हैं। तो हमने एक चम्मच भर के इसमें चीनी डाल दिया। अब इसे हम चलते हैं पीस लेते हैं, यानी ग्राइंड कर लेते हैं इसे, जिससे हमारा बहुत ही टेस्टी सा बनाना एप्पल शेक बन के तैयार हो जाएगा। और ये देखिए हम इसे इस तरह के ग्लास में सर्व कर दे रहे हैं और बहुत ही टेस्टी से बनाना एप्पल शेक हमारा बन के तैयार हो गया, देख सकते हैं। तो जब आप इसे व्रत में पीते हैं तो बहुत ही अच्छा लगता है और स्वाद तो इसका है ही कि बहुत ही अच्छा लगता है। और इस तरह से हमारी तीनों चीज़ें बन के तैयार हो गए हैं। चलिए इसे हम सर्व करते हैं। सर्व करने के लिए हमने सभी चीज़ों को एक प्लेट में लगा दिया है। और देखिए व्रत के लिए बिल्कुल स्पेशल सी रेसिपी बन के तैयार हुई है, बिल्कुल पाँच मिनट में, यानी बिल्कुल क्विक रेसिपी है। तो इस तरह से आप भी बनाइए। अगर रेसिपी अच्छी लगी तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।